नमस्कार दोस्तों बिंजन कुप में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए बनाने जा रहे हैं कलोंजी और जीरे वाली पापड़ी वैसे भी बाहर का नाश्ता आजकल हम अवाइड कर रहे हैं और जितना घर का बना नाश्ता हो वो ज्यादा अच्छा है तो स्नैक्स के लिए बहुत ही बढ़िया उपाय है ये इसका इस्तमाल आप जरूर करें लेकिन कैसे बनती है ये पापड़ी ये जानने के लिए हमारा पूरा वीडियो देखिए और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए आके आगे आपको नई-nई रेषिपी मिलती रहेगी तो चलिए शुरू करते हैं घेहों के आटे से बनी ये पापड़ी बनाने की विधी तो कलोंजी जीरे वाली पापड़ी बनाने के लिए हमने लिया ही ये एक किलो घेहों का आटा कुछ लोग मैदे की बनाते हैं लेकिन हमने मैदे अबॉइड किया है क्योंकि क्योंकि आटे से भी यह बन सकती है तो इसमें हमने डाला है दो टीस्पून डमक इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून काली मेरी का पाउडर यानि की ब्लैक पेपर एक टीस्पून भूने हुए जीरे का पाउडर या कि एक दम पाउडर नहीं है फाइन पाउडर नहीं है ये थोड़ा साबूत भी रखा है इसको तो यह हमने एक टीस्पून डाला एक टी स्पून हम डालेंगे इसमें कलॉन जी इसे इसका स्वाथ बहुत ही बढ़ी आएगा तो इसको अच्छी तरह से हम मिला लेंगे और फिर इसमें हम डालेंगे मोन के लिए तेल इसमें जो तेल हम डालेंगे वो थोड़ा सा ज्यादा डालेंगे क्योंकि इसको क्रिस्पी बनाना है तो इसके लिए हमने लिया है करीब आधे कब जितना तेल और इसको अच्छी तरह से हम मिला लेंगे अब ये तेल और मसाला सब आटे में अच्छी तरह से मिल जाए उसके बाद ही इसमें पानी डालके हम इसको बानने के शुरुआत करेंगे पानी जरूत के हिसाब से डालेगा ये आटा ज्यादा गिला ना हो जाए और ज्यादा कड़क ना रहे वैसा हमें बनाना है वैसा बांदना है बिल्कुल जैसा हम पूरी के लिए बनाते हैं या फरसी पूरी या समोसे की बाहरी परत जो हम बनाते हैं उसके लिए जो आटा गो कुछ इस साइज की तिंकुरियों की हम चोटी चोटी पूरी बनाएंगे ज्यादा बड़ी नहीं ज्यादा चोटी नहीं वैसी को काटा चमच से ऐसे गोद देंगे दोनों ही तरफ यह हमने कड़ाई में तेल डालके गरम कर लिया है और अब धीमी आज पर इस पापड़ी को हम फ्राइ करेंगे बहुत धीमी आज पर हम इसको क्रिस्पी होने देंगे और थोड़ा सा गुलाबी हो जाए तब तक इसको हम फ्राइ करेंगे तो कुछ ऐसी हल्सी हल्की ब्राउन हो जाए तब तक हमें इसको फ्राइ करना है और फिर तेल से निकाल लेना है तयार है हमारी जीरा कलोंजी वाले ये पापड़ी स्नैक्स के लिए बहुत ही बढ़िया उप्शन है और कलोंजी सेहत के लिए कितनी अच्छे ये तो आप सब जानते ही होंगे तो इसका इस्तमाल जरूर करें खाने में अलग-अलग तरीकों से तो कैसे लगा आपको हमारे ये वीडियो हमें लिक कर जरूर बताएं अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे आपको नई नई रेसिपीज मिलती रहेगी तब तक किप बिंजिंग किप कुकिंग झाल